हाई एवरीवन वेलकम बैक टू माई यूटूब चैनल नीशा सानू तो कैसे आप सब आई होप आप सब अच्छे होंगे तो आज हम बनाने वाले हैं चेकिन चोमिन उसके लिए मैंने या नूडल्स को बूइल कर लिया है साथ यह मैंने ले लिया है एक बड़ा साइज का प् होने देंगे दूसरी तरफ मैंने चिकन को चोटे चोटे टुकुड़ों में चोप कर लिया है और चिकन को हम नमक डालके अच्छे से फ्राइ कर लेंगे तो देखिए हमारा चिकन यह अच्छे से फ्राइए हुचिका है तो अभी हमारा तेल भी अच्छे से गरम हो चुका है तेल में डाल देंगे हरिमिज प्यास ट्रमाटर इसको अच्छे से पका लेंगे हुआ का लुट कै लुट Yuk कर लेंगे अबड़े लुट कि अध्यू मैं तह अब लुट कि अखिए हो राल नहीं खेउगो कि अ लुग कि देखिये मसालामा अच्छे से पक चुकत है मैंने इसमें लामी relevant थोड़ी हल़ी पौडर रशवाद diu सर्नमक जालों ढ़ल दिया है मिक्स कर लेंगे तो देखिए मसाला हमारा अच्छे से मिक्स हो चुका है अभी हम इसमें डालेंगे पत्ता गोभी जिसको कि मैंने पतला-पतला कट कर लिया है क्योंकि चॉमिन में पत्ता गोभी बहुत ही ज्यादा टेश्टी लगती है अब हम इसमें डालेंगे जो हमारा जो चिकन है जो हमने फ्राइ करके रखा है उसको डाल देंगे अब इसको भी हम लोग अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसके बाद हम अमारे जो नूडल्स है जिसको अमने अच्छे से बूल कर लिया था वो डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो चलिए इसको अच्छे से कर लेते हैं मिक्स अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा सोय सोस चलिए सोय सोस डालते हैं और सोय सोस डालके हम लोग इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो अभी मैंने चौमिन को अच्छे से मिक्स कर दिया है मसाला अच्छे से मिक्स हो चुका है उसके अंदर तो देखिए हमारी चौमिन कितनी अच्छी लग रही है तो हमारी चिकिन चौमिन बन चुकी है तो देखिए कितनी अच्छी लग रही है हमारे चिकिन चौमिन साथी में मैंने इसके लिए बनाई है चटनी चटनी का फ्लेवर बोर टेस्टी होता है एक बार आप लोग भी बना के देखिए आई होप आपको भी अच्छा लगेगा तो अगर आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ठेंक्स पोर वोचिंग मैं वीडियो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बाबाई